हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल LWD Job में। शिक्षक भर्ती से जुड़े जितने भी नए विज्ञापन जारी होते हैं जिस भी राज्य के, बिल्कुल आप लोगों के लिए वीडियो समय पर बनाया जाता है ताकि आवेदन आप लोग कर सकें। date निकलने से पहले आप लोगों तक सूचना वीडियो के माध्यम से पहुँच जाए। बहुत सारे कैंडिडेट का जो है सिलेक्शन होता रहा है और आगे भी होता रहेगा। तो आप लोगों के जो सब्जेक्ट अगर आप लोगों को नहीं नजर आ रहा है तो रेगुलर बने रहिए, आप लोगों के लिए बिल्कुल vacancy का विज्ञापन जारी होगा आपके राज्य की। तो चलिए देख लेते हैं आज की जो vacancy के बारे में हम बात करेंगे। नए राज्य की vacancy 9 कस्तूरबा आवासीय विद्यालय शिक्षक भर्ती का जो एडवर्टीजमेंट जारी किया गया है, वेतन बाईस हजार पर मंथ आप लोगों को यहाँ पर दिया जा रहा है। परीक्षा नहीं होगी, इंटरव्यू भी नहीं होगा और फीस भी नहीं लग रही है। तो जैसा कि मैं हर वीडियो में आप लोगों को ये कहती हूँ कि जब फीस नहीं लग रही होती है और आप वहाँ पर एलिजिबल हैं, आप लोगों का सब्जेक्ट है, तो बिल्कुल आप लोगों को जो है आवेदन करना ही चाहिए। सभी राज्यों के कैंडिडेट बिल्कुल यहाँ पर अलाउ रहेंगे। तो चलिए देख लेते हैं vacancy का नोटिफिकेशन कहाँ से जारी किया गया है, कौन-कौन से सब्जेक्ट की vacancy है। यदि आपका सब्जेक्ट है तो बिल्कुल सही तरीके से जो है वीडियो देखा करिए। लिंक आप लोगों को इसलिए शेयर किया जाता है ताकि आप लोग नोटिफिकेशन को दोबारा से खुद से पढ़ सकें और उसे अच्छे तरीके से जान सकें। APPLY करने के लिए जो है आप लोगों को रजिस्टर पोस्ट या फिर स्पीड पोस्ट जो है करना होगा। vacancy जारी की गई है पूर्वी सिंहभूम से, ईस्ट सिंहभूम से vacancy है। स्टार्टिंग date 10 फरवरी 2024, एंडिंग date 5 मार्च 2024। तो यहाँ व्यू पर जो है क्लिक करना होगा जिससे कि नोटिफिकेशन हमें देखने को मिलेगा। आप लोग भी जो है सही से पढ़ा करिए अगर आप आवेदन करने के इच्छुक रहते हैं। सबसे पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि KasturbaGandhiBalikaVidyalaya में पहले संविदा के आधार पर ही सिलेक्शन होता है। अगर कोई कैंडिडेट ऐसे सोचता है कि परमानेंट vacancy तो आई ही नहीं, ये जो सरकारी स्कूल होते हैं KasturbaGandhiBalikaVidyalaya ट्वेल्थ तक के स्कूल होते हैं, बालिकाओं के लिए स्पेशली ये स्कूल है, रेजिडेंशियल स्कूल है, आवासीय विद्यालय है, जहां पर गर्ल्स के लिए जो है सभी सुविधाएं होती हैं ताकि उन्हें अच्छी जो है शिक्षा मिल सके। तो ये जो vacancy है सर्व शिक्षा अभियान और समग्र शिक्षा अभियान के तहत जो है निकाली जाती है सरकार की तरफ से। तो इसके लिए गवर्नमेंट के द्वारा जो है हर राज्य में KGBV Kasturba Gandhi Balika Vidyalaya जो है वो खोले गए हैं। सबसे पहले यहाँ पर संविदा के आधार पर ही सिलेक्शन होता है। अगर कोई कैंडिडेट सोचता है कि ये तो परमानेंट vacancy नहीं है, जो भी कैंडिडेट जिनका सिलेक्शन होता है दो तीन साल तक जो है रेगुलर यहाँ पर बने रहते हैं तो उनको ही जो है यहाँ पर परमानेंट कर दिया जाता है। काफी टीचर्स ऐसे हैं जो कि नौ साल दस सालों से एक ही सरकारी स्कूल में बने हुए हैं, उसका कारण क्या है? उन्हें सारी सुविधाएँ अगर वहाँ पर मिल रही हैं तो ऐसी कंडीशन में वहाँ से वो जाना ही नहीं चाहते हैं। तो स्टार्टिंग में तो संविदा के आधार पर ही उनका भी सिलेक्शन हुआ है। तो बिल्कुल दिमाग से ये चीज निकाल दें कि परमानेंट vacancy आएगी तब हम फिल करेंगे फॉर्म। तो उत्तर प्रदेश में काफी vacancy आई थी, वीडियो के माध्यम से आप लोगों को समय पर सूचना दी गई थी, सिलेक्शन भी जो है हुए हैं और जिन कैंडिडेट ने आवेदन किया था तो बिल्कुल मेरिट लिस्ट जो है वो आप देखते रहिए। लिंक आप लोगों को शेयर किया ही जाता है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, ताकि आप लोग डेली जो है रेगुलर जो है उसे देखते रहें, ठीक है, ताकि मेरिट लिस्ट में आपका नाम आए तो तुरंत आप ज्वाइन कर लें। नौ KasturBA Gandhi आवासीय बालिका विद्यालय में पूर्णतः अस्थायी अल्पकालीन संविदा के आधार पर पूर्णकालिक शिक्षिका के चयन के लिए यह केवल महिला अभ्यर्थियों के लिए ही आवेदन मांगे जा रहे हैं। 12 फरवरी 2024 से 5 मार्च 2024 5 बजे तक जो है आप लोग APPLY कर सकते हैं। अब देख लेते हैं कौन-कौन से सब्जेक्ट की कितनी vacancy है। सबसे पहले मैं आप लोगों को बता दूँ कि यहाँ पर जो है पूर्णकालिक शिक्षिका की ही vacancy है, अल्पकालीन शिक्षिका की vacancy नहीं है। तो पूर्णकालिक शिक्षिका को विद्यालय में ही जो है रहना होता है। पूर्णकालिक शिक्षिका महिला के लिए जो है भाषा हिंदी और इंग्लिश की vacancy है, नंबर ऑफ vacancy 4 है, गणित में भी 4 है, विज्ञान में 3 है और सामाजिक विज्ञान में 1 vacancy है। यहाँ पर कुल पदों की संख्या है 12। तो झारखंड शिक्षा परियोजना पूर्वी सिंहभूम जमशेदपुर से ये vacancy जारी की गई है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं क्वालिफिकेशन क्या कही जाती है। तो जिस भी सब्जेक्ट के लिए आप APPLY करना चाहते हैं 50% मार्क्स के साथ में स्नातक होना जरूरी है और बीएड आपकी चाहिए। साथ में आप देख लें ऑप्शन क्या है, अगर बीएड नहीं है तो इसके समकक्ष कोई परीक्षा आपने उत्तीर्ण की हो या फिर आपने प्राइमरी लेवल का 2 वर्षीय डिप्लोमा भी अगर हासिल किया है तो भी आप APPLY कर सकते हैं। तो ये जो है एक पॉइंट आपके लिए सही है कि यहाँ पर जो है जिन्होंने प्राइमरी लेवल का 2 वर्षीय डिप्लोमा किया है वो भी एलिजिबल है, बीएड वाले भी एलिजिबल हैं। साथ में जो है आपके पास झारखंड सरकार द्वारा कक्षा 6 से 8 के लिए आयोजित टेट में उत्तीर्ण रहना अनिवार्य होगा। राज्य सरकार द्वारा टेट की वैधता आजीवन मान्य किया गया है। तो यहाँ पर ऐसे कैंडिडेट जिन्होंने झारखंड सरकार के द्वारा टेट उत्तीर्ण किया है तो बिल्कुल एलिजिबल है। बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे होते हैं छत्तीसगढ़ के, बिहार के, उत्तर प्रदेश के, जो कि जिस भी राज्य का टेट जब फॉर्म निकलते हैं तो बिल्कुल APPLY करते हैं। और अगर किसी कैंडिडेट ने टेट क्वालिफाई किया हुआ है झारखंड सरकार के द्वारा तो बिल्कुल यहाँ पर APPLY कर सकते हैं, ठीक है।
यहाँ पर जो है पंद्रह हजार आठ सौ चालीस रुपए प्रति माह जो है स्टार्टिंग में देना होगा। तीन साल तक आप यहाँ पर अगर काम अच्छे से कर पाते हैं तो उसके बाद जो है आपकी सैलरी बढ़ा दी जाएगी। और यहाँ पर लिखा हुआ है तीन वर्ष की संतोषप्रद सेवा पूर्ण होने पर नियत प्रतिमा हर महीने परिलब्धि में आपकी सैलरी में 50 परसेंट की जो है यहाँ पर वृद्धि कर दी जाएगी और वार्षिक वेतन वृद्धि दर जो है टू फिफ्टी रुपीज होगी। ठीक है, तो ऐसे में आपकी twenty two thousand, twenty three thousand जो है सैलरी बन जाती है। चयन हेतु सिर्फ महिला अभ्यर्थी ही जो है योग्य होंगे। आयु सीमा 21 से 35 वर्ष है। राज्य सरकार के द्वारा जो है यहाँ पर आयु सीमा में छूट है। अगर अनरिजर्व कैटेगरी की कैंडिडेट है तो 35 ईयर है। फीमेल चाहे वह अनरिजर्व कैटेगरी की, ईडब्ल्यूएस की, BC one, BC two thirty eight year है। ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के लिए 37 है, एससी एसटी के लिए 40 है और पीडब्ल्यूबीडी के लिए यहाँ पर लिखा है a relaxation of year in their respected category. ठीक है, अनुभवी महिला अगर है एक्स सर्विसमैन को अपनी कोटि में पांच वर्ष तक उपरोक्त अधिकतम आयु सीमा में छूट दी जाएगी। तो आप लोगों को क्या करना है, नीचे एप्लीकेशन फॉर्मेट जरूर मिलता है, यहाँ पर ये रहा एप्लीकेशन फॉर्म, इसे आप लोगों को डाउनलोड कर लेना है। लिंक आप लोगों को शेयर कर दिया जाएगा वीडियो के नीचे, उसे भर लेना है अच्छे तरीके से, बहुत ही सिंपल फॉर्म रहता है। और जितने भी आपके शैक्षणिक, प्रशैक्षणिक, शिक्षक पात्रता परीक्षा, जितने भी आपके डॉक्यूमेंट हैं उनकी फोटोकॉपी आपको लगानी होगी। अगर किसी आरक्षित जाति से बिलोंग करते हैं तो प्रमाण पत्र जरूर लगाएंगे। KasturbaGandhiBalikaVidyalaya एक आवासीय विद्यालय है, अतः चयनित अभ्यर्थी को विद्यालय में ही रहना होगा, ये आपको ध्यान में रखना है। सारे जो है अपने डॉक्यूमेंट और अपना जो आवेदन पत्र है उसे आप एनवलप में रख देंगे और उसके बाद जो है लिफाफे के लाल रंग के मोटे अक्षर में आप लोगों को लिखना है KasturbaGandhiBalikaVidyalaya। ठीक है, आवेदन पद का नाम कैसे लिखना है आप लोगों को, आप लोगों को एनवलप के ऊपर जो है लिखना है लाल रंग के मोटे अक्षर में KasturbaGandhiBalikaVidyalaya, पूर्णकालिक शिक्षिका हिंदी, और आ, किस कोटि से बिलोंग करते हैं, अगर आप आरक्षित वर्ग से बिलोंग करते हैं तो कोटि जो है वो बिल्कुल अंकित करना होगा। बस इतना ही करना है। और एड्रेस जो है वो आप लोगों को यहाँ भी दिख जाएगा, एड्रेस जो है आप लोगों को ऊपर भी मिल जाएगा। ये देखिए यहाँ पर एड्रेस लिखा हुआ है, जिला शिक्षा पदाधिकारी सह जिला कार्यक्रम पदाधिकारी, झारखंड शिक्षा परियोजना, पूर्वी सिंहभूम, पुराना समाहरणालय, ब्लड बैंक के समीप, सीएच एरिया, विष्टुपुर, जमशेदपुर, पूर्वी सिंहभूम, eight three one double zero one.
ठीक है, झारखंड, ये एड्रेस रहेगा। तो जो भी कैंडिडेट है जिन्होंने झारखंड टेट क्लियर किया हुआ है, चाहे प्राइमरी लेवल का जो है आपके पास डिप्लोमा हो दो वर्षीय या फिर बीएड किया है, यहाँ पर एलिजिबल हो जाते हैं। एप्लीकेशन फॉर्म के लिए आप लोगों को क्या करना है, मेन वेबसाइट पर चले आना है, जो लिंक आप लोगों को शेयर किया जाएगा उस पर क्लिक करेंगे तो ये पेज आपके सामने आ जाएगा। थोड़ा सा नीचे आना है आप लोगों को और यहाँ पर जो है नीचे देखो ये लिखा हुआ है KGBV teacher recruitment notice 2024, इस पर आप लोगों को क्लिक करना है। उसके बाद आपके सामने नेक्स्ट पेज होगा, यहाँ पर फाइल है, उसके नीचे लिखा है व्यू टू एमबी, तो यहाँ पर जो है डाउनलोड कर लेना है। ठीक है, देखने के लिए आप लोगों को इस पर क्लिक करना होगा। डाउनलोड करने का जो मार्क लगा हुआ है इस पर आप डाउनलोड कर लेंगे ताकि आप लोगों को पूरा जो विज्ञापन है वो दिख जाए। और लास्ट में आपके सामने जो आवेदन पत्र होगा इसे भी आप एप्लीकेशन फॉर्म को भी आप प्रिंट आउट कर पाएंगे। ठीक है, डाउनलोड करके प्रिंट आउट कर लेना है और समय पर भेज देना है। तो चलिए, जैसे ही नई vacancy किसी भी राज्य की जारी होती है आप लोगों को सूचना समय पर मिलेगी। बने रहिए चैनल पर। Thank you.